नमस्कार दोस्तों देखें आज पुरे भारत वर्ष में निरंतर सुगर के रोगी बरते चले जा रहे हैं जिससे वहम सभी कष्ट में हैं और इस कष्ट को लेकर हमने आज एक वीडियो बनाने का निर्णे लिया है जो ऐसे खाद्य प्रदार्थ को हम दिखाने जा रहे हैं ज इसलिए हम इस खाद्य प्रदार्थ के सामने नत्मस्तक है आपको बताने जा रहे हैं इसमें बिटामिन सी बिटामिन बी मैगनेशियम आयरन मैगनिक कैल्सियम और फाइबर जैसे चीजें मिनल होने के कारण यह सुगर के पेशिंटों के लिए काफी गुरुकारी है यह खा है यह उर्द जो है सफेद और काली उर्द आती है हमने एक चम्मची सफेद उर्द लिया है इसको देखें आप हमने फुला लिया है रात का यह फूला हुआ है इसको जो है ऐसे पीस लेते हैं पीसने में जो है यह इसमें एक चुटकी यह हींग मिलाया गया है और एक जो है यह एक पुदीना है, यह सुखा के जिसको मिंट कहते हैं, एक चमच पुदीना इसमें डाला गया है, अब यह देख रहे हैं आप कि यह हमारे पास यह तेल है, यह सर्षों का तेल खास करके लिए हम लोग निकलवा के लाते हैं, जो सुद्य सर्षों का तेल हैं, यह बाजार स इस्तिमाल करें या सरसो का तेल इस्तिमाल करें हमें जो है आरवेट ने पताया है खास करके इसको इस्तिमाल करने के लिए और हम जो है दूसरा घटक और सोया बिंग जैसे और नहीं इस्तिमाल करते हैं अब देखें यह तेल गरम हो रहा है और गरम हो जाने के बाद इसमें अ इसमें आपको दिखा रहे हैं थोड़ा गरम हो जाए ये काफी स्वास्त के लाप्रद है हम जितना आपको जो है डोज बताएंगे उतना ही डोज लेना है क्योंकि ये बलकारी और पुष्ट कारफ होने के साथ साथ हाजमा भी सही रखता है पेट को दुरुस्त रखता है लेक आप उसको जो है अन्यंत्रित हो कर ले ये देखे थोड़ा हम इसको डालके ऐसे हमको बताया गया है थोड़ा फैला देना है और अब जो है एक और डाल देते हैं साइड में ये देखे आप जो है थोड़ा ऐसे ही इसको फैला देंगे तो ये थोड़ा अपने सुरूप में सुन्दर दिखेगा हर चीज को सुन्दर दिखना चाहिए आप जो है स्वास्त रहें मस्त रहें हमेशा बच्चों के साथ खेले कूदें और अपने स्वास्त को नियमित रखें थोड़ा द्यायाम करें और द्यायाम बहुत जुरूरी है 2-4 किलो मिटेर जितना आप पैदल च चलती है जो हवा काफी गुणकारी होती है वो हवा जो है उनका इस्तेमाल हवा का वो करती थी हम लोगों ने पूझा कि यह हवा कौन सा है माताई जी तो उन्हों ने बताया कि देखिए पुर्वा और पस्षिन तो सुना होगा ये एक दच्षण के तरब से हवा चलता है जो भोर में ही चलता है और ये हवा जो है स्वास्त के लिए काफी लाप्रत होता है जिसे वो प्रान वायू कहती थी और ये वायू अगर हमेशा आपको मिलती रही तो ये पिस हम इसको निकाल के पानी में थोड़ा डाल देंगे पानी में ये तुरंत नरम हो जाएगा जो इसको काफी नरम होना चीज जैसे रात में फुलाते हैं तो रात भर ये सोता है तो आराम से जो है सुबह ये ठीक होता है अब इसको हम निकाल लेते हैं अब ये निकाल तो चैनल के ये सब देख़ रहा है यह शिन्दानवक है यह भूना हुआ जीरा है और यह थोड़ा यह मिर्चा है और आप हम इसमें इसको निकाल लेइन गए एक पीस और आपको दिखाएनगे कि कैसे इसका इसका इस्तिमाल करना है ये देखें फ्राइ जो अच्छा पीस है इसको ऐसे एक ले लिया एक और ले सकते आप और इसमें जो है ये आप देखें ये दही है ये दो बार मलाई निकाली हुई है इसमें जो है लो फैट है फैट नहीं होनी चाहिए शुगर के पेसेंट के लिए ये हम दो बार मलाई नि चम्मच और आप डाले चोटा है चम्मच तो ठीक है और बड़ा है तो एक ही चम्मच में हो जाएगा और यह दही में जाने आपकी दूस से ज्यादा डेड़गुना कैल्सियम होता है कैल्सियम इसमें बढ़ जाता है दूस्ते इसलिए दही का इस्तमाल हम लोग करते हैं यह हमने सिंधा नमक आरवेद ने कहा है यह थोड़ा सिंधा नमक को इसमें डाला और आप щit आप भूना हुआ जीरा ये हमने इस पर जो है धाल दिया और ये देखें आप जो है ये अब धीरे धीरे ये आपके स्वादा नुशार हो जा रहा है और ये देखें अंत में थोड़ा सा हमने ये जो मिर्च है देगी मिर्च इसको मैंने जो है इस्तिमाल किया ये देखें अब ये काफी healthy और ये पिस्टी हो गया और ये सुगर के मरीजों के लिए इतना ही diet काफी है आप इसको जो है अपने नास्ते में उपर साम को सुबर कभी भी जो है इसको आप ले सकते हैं ये आप देखें और आपके आशिरवाद से जो है ये बन गया वीडियो में आप बने रहें और अगर अच्छा लगे तो like करें subscribe करें धन्यवाद अश्राइब